हेलो दोस्तों, कैसे हैं आप सब। Welcome back to my channel. उम्मीद करती हूँ कि रोज़ की तरह आप सब भी बहुत अच्छे होंगे। दोस्तों, हमेशा की तरह आज भी मैं आपके लिए लेकर आई हूँ एक बहुत ही काम की वीडियो। इस वीडियो में आज मैं आपको बताने जा रही हूँ ढेर सारे ऐसे टिप्स एंड ट्रिक्स और कुछ ऐसे घरेलू जुगाड़ जिसकी मदद से आपके घंटों का काम भी मिनटों में हो जाएगा और साथ ही साथ पैसों की भी बचत होगी। तो फिर चलिए बिना देरी के वीडियो देखना शुरू करते हैं। वीडियो ज़रा से भी पसंद आए तो रोज़ की तरह एक लाइक ज़रूर करिएगा, दोस्तों के साथ ज़रूर शेयर करें और चैनल पर पहली बार आए हैं तो सब्सक्राइब करना बिल्कुल भी मत भूलिएगा। तो चलिए दोस्तों, बिना देरी के शुरू करते हैं आज के पहले यूज़फुल हैक को। दोस्तों, कप एक ऐसी चीज़ है जिसका इस्तेमाल हर घर में किया जाता है। आमतौर पर कई घरों में ना इसे डेली यूज़ किया जाता है। तो आज मैं इससे जुड़ी दो तीन बातें आपको बताने वाली हूँ। पहला तो जब कभी भी हम कप खरीद कर लेकर आते हैं तो आपने देखा होगा ये कप कई बार ना बहुत ज़्यादा नाजुक निकलते हैं और हैंडल की तरफ से कई बार ये जल्दी से टूट जाते हैं या फिर कई कप्स के ना किनारे चटक जाते हैं और कई बार यूज़ करते करते इनके तले के अंदर गंदगी जम जाती है जो कि साफ़ करने के बाद भी ठीक से साफ़ नहीं होती और कप में से ना कुछ टाइम बाद एक बुरी सी बैड स्मेल आने लगती है चाय, कॉफ़ी या दूध की। तो आज मैं आपको एक बहुत ही बढ़िया सी ट्रिक बताने वाली हूँ जिसके बाद आपकी ये सारी परेशानियाँ हमेशा के लिए ख़त्म हो जाएंगी। तो आपको करना क्या है, सबसे पहले आपको जाना है किचन में और यूज़ करना है कुकर का। अब आपको क्या करना है, गैस को ऑन कर देना है और जो भी कप्स आपके पास हैं जो कि आपको लगता है कि ये कच्चे हैं, जल्दी से टूट सकते हैं और इनमें से एक बुरी बैड स्मेल भी आती है और नीचे तले में गंदगी जमी है, उन कप को आपको डाल देना है कुकर के अंदर। अच्छा, आपको कुकर को पहले पाँच मिनट गर्म कर लेना है, उसके बाद ही आपको कप इसके अंदर डालने हैं। फिर गैस को बंद कर दीजिए। पाँच मिनट बाद कुकर आपका जो है काफ़ी हद तक गर्म हो जाएगा। उसके बाद एक ढक्कन लगा दीजिए और पाँच से दस मिनट के लिए कम से कम कप को इसके अंदर ही रहने दीजिए। आप देखेंगे कुकर के अंदर जितनी भी हीट थी, गर्माहट थी, उसकी मदद से एक तो जो ये कप जो कच्चे थे वो बिल्कुल कच्चे नहीं रहेंगे और दूसरा इनकी बैड स्मेल भी ख़त्म हो जाएगी और जितनी भी चिकनाई वगैरह अंदर तले में गंदगी जमी थी वो भी ईजिली निकालने में आ जाएगी। चलिए दोस्तों, देख लेते हैं अगली यूज़फुल ट्रिक को। दोस्तों, कपड़े धोने का साबुन तो हर घर में यूज़ किया जाता है और हर रोज़ ही कपड़े धोए जाते हैं, लेकिन सबसे ज़्यादा ना कितना महंगा भी हम साबुन लेकर आएँ, सबसे जल्दी गलना यही साबुन शुरू करता है, चाहे हम किसी भी ब्रांड का ले आएँ। चाहे हम नीली टिकिया वाला साबुन लेकर आते हैं कपड़े धोने का या फिर इस तरीके की काली टिकिया वाला मारुति साबुन यूज़ करते हैं। आपने देखा होगा साबुन चाहे कैसा भी हो ये बहुत जल्दी से गलना शुरू हो जाता है। तो इसके लिए आप एक छोटा सा काम कर सकते हैं। आमतौर पे हम जो भी साबुनदानी यूज़ करते हैं उसकी जगह पे आप किसी भी डब्बे के ढक्कन का यूज़ करिए और उस पर लगा दीजिए ये बढ़िया सा रबड़ बैंड। अगर रबड़ बैंड आपके पास नहीं है तो आप टेप का यूज़ कर सकते हैं। तो इसके ऊपर रख दीजिए आप साबुन की टिकिया को। इसके बाद आप देखेंगे कि आपकी साबुन की टिकिया जो कि बहुत जल्दी से गल जाती है, ख़त्म हो जाती है और दोबारा से आपको नया साबुन निकालना पड़ता है। इस ट्रिक का यूज़ करने के बाद ना आपकी साबुन की टिकिया गलेगी भी कम और चलेगी लंबे समय तक। I hope कि आपको ये ट्रिक भी बेहद काम की लगेगी।
दोस्तों, गैस चूल्हे का इस्तेमाल हर घर में किया जाता है। बिना गैस के तो हम खाना तक नहीं बना सकते, कोई भी काम नहीं हो सकता है। लेकिन सबसे ज़्यादा हमारी ये गैस ही ख़त्म होती है। अब इसको बचाने के लिए हम कितना कुछ ट्राई नहीं करते हैं ताकि गैस की खपत कम से कम हो। आज मैं आपको एक ऐसी ही ट्रिक बताने वाली हूँ जो कि आपके बेहद काम आने वाली है। अक्सर हम जब फ्रूटी पीते हैं या बच्चों को देते हैं तो ये फ्रूटी का जो टेट्रा पैक होता है, ये डब्बा, इसको हम फेंक देते हैं। लेकिन अब से ना आप इसे फेंकिएगा तो बिल्कुल भी मत। बहुत सारे लोग यही गलती करते हैं। तो आज मैं आपको इसकी एक बढ़िया सी ट्रिक बताने वाली हूँ जिसके बाद आप इस डब्बे को फेंकने की सोचेंगे भी नहीं। तो सबसे पहले आपको क्या करना है, लेना है एक कैंची और इसको कट करना शुरू कर देना है। तो सबसे पहले मैं कैंची से इसका जो ये ऊपर वाला हिस्सा होता है, जहाँ से हम अक्सर फ्रूटी से जूस वगैरह पीते हैं, जिसमें छोटा सा होल होता है, वहाँ से कट करना शुरू करेंगे। ध्यान रखिएगा पूरे डब्बे को कट नहीं करना है, बस इसका जो ऊपर वाला हिस्सा है इसको कट कर लेना है। अब इसके अंदर जो भी फ्रूटी वगैरह थोड़ी बहुत बची होती है, आपको बढ़िया से इसको साफ़ कर लेना है। तो चलिए मैं इसको साफ़ कर लेती हूँ, फिर मैं बताती हूँ कि आपको इसका यूज़ किस तरीके से करना है। तो यहाँ पर दोस्तों जो मैंने इसके ऊपर के हिस्से कट किए थे, तो पहला यूज़ मैं इसका बताने वाली हूँ कि आप इसका यूज़ किस तरीके से कर सकते हैं। जो ये फ्रूटी का जो डिब्बा होता है, टेट्रा पैक होता है, इसका इस्तेमाल आप कर सकते हैं अपने गैस बर्नर को साफ़ करने के लिए। तो यहाँ पर जितने भी छेद वगैरह होते हैं गैस बर्नर के, अक्सर ब्लॉक होने के बाद ना इसमें से गैस वगैरह रिलीज़ होती है और जितनी भी गैस इधर उधर से निकलती है वो पूरी गैस हमारी वेस्ट हो जाती है। तो इसे आप साफ़ करने के लिए ज़रूर से यूज़ करिएगा। चलिए बताती हूँ इसका दूसरा तरीका। अक्सर दोस्तों जब कभी भी हम खाना बनाते हैं तो उस टाइम पर सबसे ज़्यादा हमारी गैस खर्च होती है। तो यहाँ पर मैं आपको एक छोटी सी ट्रिक बताने वाली हूँ जिससे गैस की खपत कम होगी। तो आपको क्या करना है, जब कभी भी हम तड़का वगैरह लगाते हैं, मसाला तैयार करते हैं, तो अक्सर जो टमाटर वगैरह होते हैं हमें इसे फ्रिज से निकाल कर काटते हैं और सब्जी में डाल देते हैं। उसके बाद हमें मसाला तैयार करने के लिए इन टमाटर को ना गलाना पड़ता है, जिसमें बहुत ज़्यादा टाइम जाता है। तो आप एक काम करेंगे, आप ना टमाटर की प्यूरी बना लीजिए, चाहे तो इसमें लहसुन वगैरह का भी बढ़िया तरीके से प्यूरी बना लीजिए और ये जो बॉक्स है इसका फ्रूटी का जिसको हम फेंकने वाले थे, इसके अंदर भर के रख दीजिए। आप सोच रहे होंगे कि इससे क्या फ़ायदा होगा, इससे गैस कैसे बचेगी, तो ये भी मैं आपको बताने वाली हूँ। तो सबसे पहले आपको करना ये है कि इस तरीके से इसका पेस्ट बनाकर इसके अंदर भर लेना है। चलिए चलते हैं हमारे फ्रिज की तरफ और हमें इसे फ्रीज़र के अंदर रख देना है जमने के लिए। करीबन आप इसे ना एक महीने तक इसी तरीके से स्टोर कर सकते हैं। जल्दी से इसे जमाने के लिए आप फ्रिज का टेम्परेचर थोड़ा बढ़ा सकते हैं ताकि जल्दी से ये जम जाए। अब दोस्तों कभी भी अगर आपको खाना बनाना हो तो आपको ये दिक्कत बिल्कुल भी नहीं रहेगी कि टमाटर आपको गलाना पड़ेगा, टाइम लगेगा, क्योंकि जितना भी मसाला तैयार होने में जितना भी टाइम लगता है उतनी ही ज़्यादा हमारी गैस भी खर्च होती है। तो जब कभी भी आपको टमाटर का यूज़ करना हो उस टाइम पे फटाफट से ये प्योरी निकालिए और आपको डाल देनी है मसालों के अंदर। तो आपको ना ये गलाना नहीं पड़ेगा, आपका जो मसाले वगैरह हैं, प्याज वगैरह है, ऑलरेडी वो इतना गर्म रहेगा कि फटाफट से ये आपका मसाला बनकर तैयार हो जाएगा और आपकी गैस की भी बचत होगी।
आई होप कि आपको ट्रिक यूज़फुल लगी होगी। दोस्तों, करेले की सब्जी एक ऐसी सब्जी है जो शरीर के लिए बहुत ही ज़्यादा हेल्दी होती है। बेशक ये खाने में थोड़ा कड़वा ज़रूर लगता है, लेकिन खाने के अलावा हेल्थ के लिए ये बहुत ही ज़्यादा अच्छी होती है। अच्छा, जो ये लंबे वाले करेले होते हैं ना, तो इसका जो बाहर का जो ये पीस है इसको तो हम निकाल देते हैं, जो ये बाहर का उभरा हुआ हिस्सा है। लेकिन जब छोटे वाले करेले होते हैं ना, बिल्कुल छोटे छोटे, तो उनको छीलना बड़ा मुश्किल लगता है। तो आज मैं आपको बताने वाली हूँ कि उन छोटे वाले करेलों को आप किस तरीके से छील सकते हैं और अगर बड़े वाले करेले भी आप यूज़ करते हैं तो इसका जो ऊपरी हिस्सा हम निकाल देते हैं उसको फेंकने की तो आप बिल्कुल भी मत सोचिएगा। तो जो छोटे वाले करेले होते हैं ना, बड़े वाले करेले को हम छील लेते हैं, छोटे वाले करेले को आप ग्रेटर की मदद से थोड़ा ऊपर वाला हिस्सा हल्का हल्का ग्रेट कर लीजिए, तो आपको छीलना नहीं पड़ेगा। क्योंकि जब करेले ज़्यादा छोटे होते हैं ना, छीलने में नहीं आते हैं, बार बार हाथों से छूट जाते हैं, फिसल जाते हैं। तो छोटे वाले करेले को आप इस तरीके से ग्रेटर से ग्रेट कर सकते हैं। अच्छा, ग्रेट करने के बाद आपका जो ये वाला हिस्सा है ना, जो इसमें से हमने निकाल दिया है, ग्रेट कर दिया है, इसे बिल्कुल भी मत फेंकिएगा। अगर आपके घर में कोई भी शुगर पेशेंट है या किसी का कोलेस्ट्रॉल बहुत ज़्यादा बढ़ गया है तो आप ये वाले जो हिस्सा है ना चाय में उसको दे दीजिए। कड़वापन थोड़ा लगेगा जो चाय के अंदर, ये चाय बहुत ही ज़्यादा हेल्दी होती है और ख़ास तौर पे शुगर पेशेंट के लिए तो ये बिल्कुल रामबाण है। उनको तो ये करेले वाली चाय ज़रूर से पीनी चाहिए। किसी की बॉडी के अंदर कोलेस्ट्रॉल अगर बहुत ज़्यादा है तो उसे निकालने में बहुत ही ज़्यादा ये हेल्प करता है। तो ये करेले की चाय के ना बहुत सारे फ़ायदे हैं, ब्रेन के लिए भी बहुत अच्छा होता है। तो आप इस करेले की इस सब्जी के साथ साथ ना इसका जो बाहर का जो छिलका है इसको भी ज़रूर से यूज़ करा करिए। तो दोस्तों, ये कुछ छोटी छोटी ऐसी ट्रिक्स थी जिनका इस्तेमाल अगर आप करते हैं तो आपकी लाइफ तो आसान होती ही है, साथ ही साथ आपके काम भी बेहद आसान हो जाते हैं। उम्मीद करती हूँ कि रोज़ की तरह आपको ये सारी ट्रिक्स पसंद आई होगी। वीडियो अच्छी लगी हो तो हमेशा की तरह एक लाइक ज़रूर करिएगा, दोस्तों के साथ ज़रूर शेयर करिए और चैनल पर पहली बार आए हैं तो सब्सक्राइब करना बिल्कुल भी मत भूलिएगा। चलिए दोस्तों, मिलती हूँ फिर कल एक नई वीडियो के साथ कुछ नई नई ट्रिक्स के साथ। तब तक के लिए आप सभी अपना ख्याल रखें। हर हर महादेव।